hi friends, नमस्ते। आज मैं आप सबके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ जो है Suji ke laddu, जिसको रवा भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स, आज हम ये लड्डू बिल्कुल आसान नए तरीके से बनाने वाले हैं और मात्र एक चम्मच घी में ये बन के तैयार होगा Suji ke laddu. और आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने सॉफ्ट हमारे लड्डू बन के तैयार हुए हैं। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बना हुआ है, इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे खाने के बाद। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं सूजी यानी रवा के लड्डू। तो सबसे पहले हमें चाहिए सूजी।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर सूजी लिया हुआ है। ये मीडियम साइज़ की कटोरी से थोड़ा कम है और मैंने यहाँ पर बारीक वाली सूजी का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो सूजी हो मोटी महीन आप ले सकते हैं। अगर मोटी है तो आप थोड़ा सा उसको मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड करिए तो बारीक हो जाएगी। तो अभी हम चलिए ले लेते हैं एक बाउल, और ये गर्म दूध है तो हमें यहाँ पर गर्म दूध का यूज़ करना है, ठंडा दूध नहीं यूज़ करना है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो हमने सूजी लिया है उसको बाउल में डाल देंगे और जो हमने गर्म दूध लिया है तो उसको थोड़ा थोड़ा करके सूजी में ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। तो हिसाब से हम इसमें दूध ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात होती है कि जो सूजी होती है ना वो फूलती है, तो थोड़ा सा हम इसमें दूध और ऐड करेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें दूध ऐड करिएगा, क्योंकि थोड़ा हम इसको ढीला ही रखेंगे, बाद में ये फूलती है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि ये अच्छे से सूजी हमारी फूल जाए। तो फ्रेंड्स देखिए दस मिनट हो गए हैं, तो सूजी हमारी देखिए अच्छे से फूल गई है। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छे से फूल गई है। तो अभी हमने यहाँ पर गैस पर कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। बस यहाँ हम केवल इतना ही घी यूज़ करेंगे, अब इससे ज़्यादा हम घी का यूज़ यहाँ पर नहीं करेंगे। और अच्छे से इसको हम गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद यहाँ पर देखिए हमने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, कुछ काजू है, बादाम है, चिरौंजी है, किशमिश है और चार हमने छोटी इलायची लिए हैं। इसको कूट कर हम इसका पाउडर बना लेंगे, तैयार करेंगे। और चलिए फ्रेंड्स, घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो जो हमने मेवे लिए हैं इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्के से, ताकि इसका जो कच्चापन होता है वो निकल जाए। फ्राई करने से लड्डू में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और जो चिरौंजी है, चिरौंजी को हम फ्राई नहीं करेंगे। और देखिए यहाँ पर मेवे हमारे फ्राई हो गए हैं अच्छे से, तो हम निकाल लेंगे प्लेट में। और ये देखिए, और जो हमने सूजी रखा हुआ था ना, तो इसमें हम डाल देंगे कढ़ाई में। और अभी हमें क्या करना है, बस इसको हम धीमे आंच पर आराम से थोड़ा समय देते हुए इसको हम भूनेंगे। तो अभी आपको देख सकते हैं ये आपको गीला गीला लग रहा है ना, तो अभी थोड़ी देर के बाद ये बहुत ही अच्छे से पक जाएगा, ड्राई हो जाएंगे, आपको ज़रा सा भी ये गीला नहीं दिखेगा।
तो देखिए धीमे आंच पर हम ऐसे ही पका लेंगे और चलाते रहेंगे बराबर। देखते ही देखते ये अच्छे से इसका कलर्स भी चेंज हो जाएगा, खाने में बहुत ही टेस्ट अच्छा आ जाएगा इसका। तो इस तरीके से देखिए हम धीमे आंच पर चलाते रहेंगे ऐसे ही और बहुत ही अच्छा इसका लड्डू लगता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे से भुन गया है, कलर्स भी इसका थोड़ा चेंज हो गया है, तो हमें ज़्यादा चेंज नहीं करना है। तो ये अच्छे से पक गया है, तो इसको हम थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लेंगे। तो सूजी हमारी देखिए बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गई है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें हम इसको डाल देंगे सूजी को और इसको हम हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है और देख सकते हैं आप बिल्कुल दानेदार हमारे सूजी दिख रहे हैं। तो हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसी तरीके से हम पूरे पीस लिए हैं, ये देखिए। और मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितने अच्छे से हमारे सूजी देखिए दरदरे से दानेदार बने हुए हैं, कहीं भी आपको गुलठी नहीं दिखेगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं लड्डू। तो लड्डू के लिए हमें चाहिए चीनी। तो यहाँ पर देखिए हमने पिसी हुई चीनी लिया हुआ है, तो आप इसके जगह पे खांड है, मिश्री है, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको मिक्सी के जार में डालकर पीस ली हूँ। और फ्रेंड्स देखिए ये हमारे जो मेवे हैं उसको हमने कट कर लिया है, तो यहाँ पर ऐड कर देंगे। और ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स ये है मिल्क मेड, हमने इसको घर में ही तैयार किया हुआ है, तो इसको भी हम डाल देंगे। और इससे जो हमारे लड्डू में स्वाद आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा, खोए का काम करेगा। बिल्कुल हलवाई स्टाइल में ये लड्डू लगेंगे आपको, स्वाद में खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आप चीनी अपने अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। बहुत लोग को मीठा ज़्यादा पसंद होता है, बहुत लोगों को कम पसंद होता है, तो आप उस अकॉर्डिंग इसमें चीनी ऐड करिए। वैसे लड्डू जो होते हैं ना ही कम मीठे अच्छे लगते हैं, ना ही ज़्यादा मीठे अच्छे लगते हैं, लड्डू लड्डू के ही तरह अच्छे लगते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स अगर आपके लड्डू नहीं तैयार होते हैं तो आप इसमें क्या करिए, थोड़ा सा घी ऐड कर दीजिए या फिर थोड़ा सा दूध के छींटे मार के फिर लड्डू तैयार करिए, तो बहुत ही अच्छे लड्डू बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स हमने एक नींबू के आकार का डो हमने लेकर देखिए इस तरीके से लड्डू तैयार कर रहे हैं। तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है लड्डू बनाना। ये देखिए एक लड्डू हमारे बन गए हैं। तो फिर से देखिए हम एक नींबू के इतना लेंगे और ऐसे बस हाथों से घुमाएंगे। बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसान तरीके से देखिए हमारे लड्डू बन के तैयार हो रहे हैं। यहाँ पर ना हमने घी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है, बस स्टार्टिंग में जो थोड़ा सा हमने लगाया था।
फ्राई के समय, बस वही डाला हुआ है। तो अभी आप देख सकते हैं हमारे कितने अच्छे लड्डू बन के तैयार हुए हैं, कितने सॉफ्ट, कितने टेस्टी, कितने सुंदर देख सकते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे लड्डू हमारे बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स I hope आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और चलिए मैं आपको यहाँ पर एक तोड़ कर दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट, कितने अच्छे लड्डू हमारे बने हुए हैं। ये देखिए दानेदार लड्डू हमारे बने हुए हैं सूजी के। तो ये देखिए, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से लड्डू बनाना, नए तरीके से, बिल्कुल आसान तरीके से। बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही कम समय में बन के तैयार हो जाता है।
I hope friends आप सबको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।